आज इस वीडियो में हम बात करेंगे निफ्टी बैंक निफ्टी की एनालिसिस। कल है वीकली एक्सपायरी, तो कल क्या हो सकता है। कल जैसे कि हमने डिस्कस किया था रेंज में है, फ्राइडे से डिस्कस कर रहे हैं कि एक रेंज में है, 17,400 का कॉल पुट बेच के रखो, वही पुट आपको कॉल और पुट प्रॉफिट दे देगा। ऑप्शन बायस को दूर रहना है। क्या कल ऑप्शन बायस का दिन हो सकता है या कल क्या हो सकता है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो एक लाइक का बटन आप नीचे दिया गया है उसे दबा सकते हैं, फ्री है, सेकंड्स नहीं लगेंगे। और उसी के साथ साथ आप हमारे ग्रुप में अभी तक ज्वाइन नहीं हुए हो, प्रीमियम ग्रुप जो कि फ्री है for September month for new members, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए मेल आईडी पर shubham@techinuse.in पर आप मुझे मेल कर सकते हैं और हमारे ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। उसी के साथ साथ अगर किसी को डिस्क्लेमर नहीं पड़ा है तो भाई डिस्क्लेमर पढ़ लो, पॉज करके, इंपॉर्टेंट हो जाता है, बाद में आना नहीं मेरे पास। अब बात करते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी की कि निफ्टी बैंक निफ्टी क्या कर सकता है। कल जैसे कि डिस्कस किया था, आज मैं कंसोलिडेशन वाला दिन देख रहा हूँ। कंसोलिडेशन यानी बोरिंग डे। बोरिंग डे यानी कि मार्केट ज़्यादा कुछ नहीं करेगा, रेंज में ही रहेगा, रेंज के आइदर साइड पे क्लोज करेगा, ऐसा मेरा व्यू था। लेकिन रेंज के आइदर साइड पे क्लोज नहीं किया, रेंज के बीचों बीच जाके मार्केट ने वापस क्लोज किया है। तो वापस एक इंपॉर्टेंट चीज़ हम शेयर करेंगे। लेकिन आज अगर आप देखोगे तो स्टार्टिंग के 15 मिनट में एक मूव आया, फिर करीब एक घंटा कंसोलिडेट किया, फिर 40 मिनट तक छोटा छोटा मूव आया, फिर 40 मिनट तक अपोजिट मूव आया। तो इतना तो कोई एक्सपर्ट नहीं है कि पहले वो इस मूव को भी कैप्चर कर लेगा, इसको भी कैप्चर कर लेगा, इसको भी कैप्चर कर लेगा। फिर एक घंटा कंसोलिडेट किया, फिर एक 15 मिनट का मूव आया, फिर कंसोलिडेट किया एक घंटा, फिर एक 15 मिनट का मूव आया, फिर एक घंटा कंसोलिडेट किया। तो इस तरीके से मार्केट ने ओवरऑल कंसोलिडेट ही किया है। बीच में एक और दो बार खाली ऊपर नीचे किया था, वो तो मैंने आपको कल भी कहा था कि प्लस माइनस 150 पॉइंट तो आपको मानना ही पड़ेगा, वो कुछ होने वाला नहीं है। अब बात करते हैं कल की। आज मेरा व्यू ये था कि आज अगर निफ्टी कोई भी एक रेंज, जैसे कि ये रेंज बनी हुई है, रेंज के आइदर साइड क्लोज करता है, या तो हायर साइड पे जाके कहीं ना कहीं क्लोज करता है या तो लोअर साइड पर आकर कहीं ना कहीं क्लोज करता है, तो आपको थर्सडे ट्रेंडिंग डे मिल जाता। और जो बायर्स मैं कहता आ रहा हूँ फ्राइडे से कि दूर रहो दूर रहो दूर रहो, वो कल एक्टिव हो जाते हैं और वो मार्केट को एक साइड खींचने की कोशिश करते हैं। लेकिन मार्केट ने किया क्या, मार्केट ने उल्टा किया, रेंज के लोअर एंड पे मार्केट खुला और फिर मार्केट ने वहां से एक रिकवरी दिखा के वापस रेंज के बीचों बीच कहीं ना कहीं क्लोज कर दिया। तो ये दिखाता है कि भाई नीचे से बायर्स भी स्ट्रांग है, ऊपर से सेलर्स भी स्ट्रांग है। तो मोस्ट प्रोबेबली अब मार्केट पार्टिसिपेंट क्या करेंगे, कोशिश यही करेंगे कि कल जो बड़े प्लेयर्स हैं वो कोशिश यही करेंगे कहीं ना कहीं बीच में ही इसी रेंज के बीच में कल के लिए एक्सपायरी की क्लोजिंग करा दी जाए, ज़्यादा छेड़खानी नहीं की जाए। क्यों? क्योंकि जो बड़े प्लेयर्स हैं वो टेस्ट करते हैं पहले कि भाई जो रिटेलर्स है, जो छोटे प्लेयर्स हैं, उनमें कितना दम है। तो वो टेस्ट कर रहे हैं, रोज टेस्ट करते हैं, थोड़ा पहले नीचे आके टेस्ट करेंगे लोअर साइड पे कि भाई कितना दम है, वहाँ पे दिखता है कि नहीं वहाँ पे बाइंग ज़्यादा है, तो वो बोलेंगे कि फिर नहीं भाई, कि अगर वहाँ पे दिख रहा है कि थोड़ा सा बाइंग प्रेशर है तो अपना ऊपर ही आ जाओ वापस। फिर कभी ऊपर जाके टेस्ट करेंगे कि देखते हैं भाई रेंज के हायर साइड पे क्या हो रहा है, लेकिन वहाँ पे पता चल जाएगा कि सेलिंग ज़्यादा है, वापस मार्केट नीचे आ गया। तो वो 2-3 बार टेस्ट कर चुके हैं और 2-3 बार उनके टेस्ट करने के बाद क्या पता चला है कि भाई रेंज के हायर साइड पे सप्लाई मिलेगी, रेंज के लोअर साइड पे उनको डिमांड मिल जाएगी। तो कल अगर वो ट्रेंड करना चाहे तो एक ही कंडीशन है कि भाई रेंज के ऊपर या रेंज के नीचे कहीं ना कहीं गैप अप या गैप डाउन खुला दो तो ऑटोमेटिकली पार्टिसिपेंट ट्रैप हो जाएंगे और फिर मार्केट एक ट्रेंड कर सकता है। लेकिन अगर कोई भी रेंज के ऊपर या नीचे नहीं खुलता है और रेंज के अंदर ही खुलता है तो फिर उसको ब्रेक करके पार करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि फिर जिन्होंने पूरा हफ्ता कंट्रोल किया है वो कोशिश कल भी पूरी करेंगे कि भाई हम रेंज में ही रखें। लेकिन as per my view expiry मुझे 90% तो रेंज में ही दिख रही है आज का जो मूव हुआ है, क्योंकि आज अगर रेंज के लोअर साइड पे क्लोज करता तो हम कल कह सकते थे कि भाई ब्रेकडाउन हो सकता है। 90% व्यू यही है, लेकिन हम हमारे व्यू को भाई पक्का पकड़ के चलने वाले नहीं कि भाई हमारा जो व्यू हो गया वो फाइनल व्यू हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। व्यू चेंज करना पड़ता है, तो व्यू चेंज तभी होगा जब रेंज के हायर साइड पे ब्रेक करेगा तो एक ही ट्रेड लेंगे, रेंज के लोअर साइड पे ब्रेक करेगा तो एक ही ट्रेड लेंगे और उसको हम कैरी फॉरवर्ड कर देंगे वो ट्रेड को। तो ट्रेड हम लेंगे रेंज के ब्रेकआउट पे ही, वरना जिसने 400 का पुट और 800 का कॉल बेच के रखा है उनको तो मैंने कल भी कहा था कि आज प्रॉफिट बुक कर लो। तो आज इस पॉइंट पे जिन्होंने भी प्रॉफिट बुक किया है बेहतरीन प्रॉफिट उन्हें मिला है कॉल और पुट के अंदर दोनों ही, मतलब आपका कम से कम भी नहीं तो पर लॉट 200 से 250 पॉइंट बना है इजीली, यानी 10 से 15 हज़ार रुपया पर लॉट बना है 4 दिन 5 दिन के अंदर। और वो मोर देन इनफ है। अगर आप 1 लाख रुपया लगाते हो दोनों को बेचने में, मेरे ख्याल से 1-1.5 लाख रुपया लगता है, तो 10% रिटर्न एक हफ्ते के अंदर कोई ख़राब रिटर्न नहीं होता। एज अ सेलर की मैं बात करूँ, बायर के लिए डेली नहीं होता, बायर के लिए कुछ कुछ दिन होते हैं, जो कि लास्ट वेनसडे था बायर्स का डे था। अभी कोई भी बायर्स का डे नहीं है, लास्ट वेनसडे के रेंज के अंदर ही हम कहीं ना कहीं ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहे हैं। अब देखना होगा मार्केट क्या करता है। अभी के लिए कल के लिए व्यू 90% तो यही है कि भाई साइडवेज ही चला जाएगा। कल साइडवेज जाके शायद रेंज के किसी हायर साइड पे या लोअर साइड पे क्लोज कर देवे और फिर फ्राइडे को आपको एक ट्रेड मिल जावे, फ्राइडे को या नेक्स्ट वीक आपको एक ट्रेंडिंग वीक मिल जावे, वो देखेंगे। वरना अगर कल भी रेंज को ब्रेक करता है तो एक सिंपल ट्रेड ले सकते हो निफ्टी के अंदर 50 पॉइंट के रिस्क के साथ और बैंक निफ्टी के अंदर 150 पॉइंट के एसएल के साथ, क्योंकि कल एक्सपायरी है तो थोड़ा सा आपका एसएल बड़ा हो जाएगा 50 पॉइंट का निफ्टी का। बैंक निफ्टी का 150 पॉइंट के साथ एक ही ऑप्शन बाइंग का ट्रेड करना है, ज़्यादा नहीं करना है। अगर हिट होता तो हम इग्नोर कर देंगे, वरना हम इसको कैरी फॉरवर्ड कर जाएंगे। मोस्टली रेंज में ही रहना चाहिए, तो बायर्स को पहले से प्रिएम्प्ट नहीं करना है कि भाई ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, ब्रेक करेगा तो हम बाय करेंगे। बैंक निफ्टी की बात करें उससे पहले कल मैंने एक स्टॉक भी डिस्कस किया था आप लोगों के साथ, रैमको सीमेंट्स, कि भाई रैमको सीमेंट सीमेंट सेक्टर में थोड़ा सा मेरे को दिख रहा है कि भाई तेजी है और आज अच्छा परफॉर्म किया। रैमको हो, अल्ट्राटेक हो, सबने ही अच्छा खासा परफॉर्म किया। आज रैमको खुला और ऐसा भी नहीं कि मौका नहीं मिला, सबको मौका मिला, खुला गैप डाउन और गैप डाउन के बाद उसने एक अच्छा आज क्लोजिंग दिया है। डेली टाइम फ्रेम पे देखोगे तो अभी भी ये बुलिश है, कोई इसमें बेरिश सिग्नल नहीं आया है। हालांकि मैंने आज हमारे ग्रुप के अंदर प्रॉफिट बुकिंग की राय दे दी थी।
तो जो भी हमारे ग्रुप के अंदर ज्वाइन किए हुए हैं उनको हमने एक प्रॉफिट बुकिंग की राय दे दी थी कि भाई रैमको सीमेंट में एक बार के लिए आप एक प्रॉफिट बुक कर लो, फिर हम फ्रेश एंट्री अब तब लेंगे जब 780 के ऊपर की अगर आपको क्लोजिंग देखने को मिले कि भाई डेली क्लोजिंग 780 के ऊपर हो रही है, तो फिर हम एक फ्रेश व्यू लेंगे, वरना तब तक के लिए हमने आज एक प्रॉफिट बुकिंग करा दिया है अच्छा खासा। तो जिन्होंने भी कल कॉल ऑप्शन बाय किया था या फ्यूचर बाय किया था या डायरेक्ट डिलीवरी में लिया था, उनको ईजिली 2% एक दिन में मिल गया है डिलीवरी वालों को, और ऑप्शन वालों को तो आराम से 10-10, 15-15% का रिटर्न आया ही है इस स्टॉक के अंदर आज के दिन पे। कल के लिए दो स्टॉक में डिस्कस कर देता हूँ जो कि हमने हमारे ग्रुप में ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है। तो ग्रुप में ज्वाइन होने का फायदा ये रहता है कि वो चीज़ आपको पहले ही पता चल जाती है। आज के लिए IT sector, अगर थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है लेकिन इन्फॉर्मेटिव होगा, जिन्हें सीखना है उनके लिए मैं बता रहा हूँ। IT sector ने एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट के ऊपर आज एक बाउंस दिया है वापस, जो 27,500 का जो सपोर्ट है वहां से आज IT ने वापस एक बाउंस बैक दिया है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि ये बाउंस थोड़ा सा कंटिन्यू हो सकता है कल के दिन भी और परसों के दिन भी, मेरे ख्याल से थोड़ा सा कंटिन्यू हो सकता है। एक बार के लिए बाउंस 28,300 तक जाता हुआ देखने को मिल सकता है, लेकिन ये अब जो सपोर्ट है 26,500 का काफ़ी ज़्यादा वीक हो गया है। कल भी अगर इसको ब्रेक करता है या कभी भी इसको ब्रेक करता है तो एक fresh leg of selling IT में आ सकती है, वरना ये एक अच्छे सपोर्ट से बाउंस लिया है जो कि कैरी फॉरवर्ड कल और परसों होने के चांसेस है। उसके लिए हमने दो ट्रेड शेयर किए थे ग्रुप के अंदर, एक है LTTS L&T technology services. तो LTTS हमने एक शेयर किया है, इसका व्यू पॉजिटिव है। अगर आप देखोगे तो ये अपने 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। I guess 50 day या 20 डे मूविंग एवरेज के ऊपर सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। आज एक बुलिश हैमर या बुलिश पिन बार आप कह सकते हो, प्रॉपर बुलिश हैमर नहीं है, एक काइंड ऑफ डोजी ही है, लेकिन हाँ थोड़ा सा बुलिश कैंडल बनाया है। सपोर्ट लिया है मूविंग एवरेज का और ऊपर के बाद जो रेजिस्टेंस भी एक मूविंग एवरेज का लिया है। तो कल के दिन के लिए मेरा व्यू है कि अगर IT sector positive होता है तो ये काउंटर पॉजिटिव हो सकता है। पहला टारगेट होगा 3670 के आसपास का, 3671 के आसपास का, और सेकंड टारगेट होगा 3700 के आसपास का। तो यहाँ से करीब करीब 100 पॉइंट का मूव आपको LTTS। और एक और काउंटर है वो है टेक महिंद्रा, वो भी थोड़ा सा बुलिश लग रहा है। इसमें एक ये ट्रेंड लाइन चल रही है, इस ट्रेंड लाइन का उसने सपोर्ट लिया है। वॉल्यूम सपोर्टिव नहीं है, यहाँ की LTTS में वॉल्यूम सपोर्टिव है, इसमें वॉल्यूम सपोर्टिव नहीं है और मूविंग एवरेजेस एकदम आसपास आ गई है। तो कल के लिए मेरे ख्याल से ये भी एक ब्रेकआउट दे सकता है। ये ब्रेकआउट देगा तो 1070 1080 तक के लेवल्स आपको टेकएम में भी आते हुए देखने को मिल सकते हैं। दोनों दो दो एक एक दो दो परसेंट के लिए आपको ट्रेड करना है। अगर आप ऑप्शंस में या फ्यूचर में ट्रेड करते हो तो बहुत हो जाता है 1-1 2-2%, उससे ज़्यादा आपको नहीं चाहिए। LTTS में अगर आप देखोगे तो जब भी जब भी बाइंग हुई है इसमें वॉल्यूम्स अच्छे खासे हैं, जब भी सेलिंग हुई है वॉल्यूम कम हुआ है, तो यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ है, उसका ब्रेकआउट आपको LTTS में शायद देखने को मिल सकता है। वो प्रिएम्प्ट करते हुए हमने बाय किया है। अब बात करते हैं निफ्टी बैंक के कि निफ्टी बैंक के केस में क्या हाल है। Let's check Nifty bank also.
निफ्टी बैंक, हाँ निफ्टी बैंक को भी अगर हम डिस्कस करें तो निफ्टी बैंक का भी अगर आप डेली टाइम फ्रेम देखोगे तो same as case of Nifty, Nifty bank ने भी एक थोड़ा सा नेगेटिव ही पैटर्न बना हुआ है। अगर आप थोड़ा सा लॉन्गर टाइम फ्रेम में देखोगे तो एक एम काइंड ऑफ पैटर्न बनाने की कोशिश कर रहा है। यहाँ से चला, फिर नीचे आया, फिर यहाँ से चला और अब नीचे आने की कोशिश कर रहा है। देखते हैं क्या करता है। हालांकि निफ्टी पे व्यू कंसोलिडेशन का है। बैंक निफ्टी कल एक्सपायरी है तो मैं ज़्यादा कुछ बैंक निफ्टी में एक्सपेक्ट नहीं कर रहा। बैंक निफ्टी भी सेम एस पर निफ्टी ही कुछ काम करेगा, ज़्यादा कुछ मेरे को लगता नहीं बैंक निफ्टी तूफानी मचाएगा, क्योंकि आज बैंक्स थोड़े वीक थे। तो बैंक निफ्टी के लिए ये रेंज कल के लिए हो सकती है 39,000 से लेके 39,800, 39,800 के ऊपर निकलेगा तो थोड़ी बहुत शॉर्ट कवरिंग आ सकती है 40,000 तक की। 40,000 के ऊपर की एक्सपायरी में नहीं मान रहा, लेकिन हाँ अगर सोचो 40,000 पार कर जाता है और उसके ऊपर 40,000 के ऊपर ये करीब करीब आधी घंटा 30 मिनट्स भी अगर सस्टेन कर गया ना तो कल तगड़ी वाली शॉर्ट कवरिंग आ सकती है। 40,000 या 40,100 ये आप मान के चलिए। अगर इसके ऊपर रह गया 30 मिनट, जो 30 मिनट का लो होगा उस लो के साथ आप बैंक निफ्टी में बाय कर सकते हो कॉल ऑप्शन, और तगड़ा शॉर्ट कवरिंग आपको 300-400 पॉइंट का दिखा सकता है, क्योंकि कल एक्सपायरी है, बड़ा नंबर है 40,000, उस पर काफ़ी सारी राइटिंग हो रखी होगी। अगर वो ब्रेक होता है तो बड़ा मूव आएगा नीचे के बाजू। जब तक 39,000 ब्रेक नहीं होता शॉर्ट तो जाना नहीं है, वो मैं डेली कह रहा हूँ, कल भी कहा था, आज देखिए ही होगा आपने कि नीचे खोला लेकिन वापस मार्केट वहाँ से ऊपर आ गया। तो बस ज़्यादा डिटेल के लिए आप हमारे ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हो। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।